नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका IAS PCS ACADEMY में। और जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग हिंदी की पढ़ाई पढ़ रहे हैं, तो जिसमें हम वाक्यांश के लिए एक शब्द के बारे में देख रहे थे, उसी में हम आज देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो भविष्य के प्रति के प्रति आशावान हो, आशावादी। एक देश द्वारा दूसरे देश से वस्तुओं को मंगाया जाना आयात। जो धर्म और ईश्वर में विश्वास रखता हो आस्तिक। जिस पर आक्रमण हो आक्रांत। जो सूंघने योग्य है अघ्रेय। जिसका अहंकार चूर्ण हो गया हो आंतगर्व। आशा से अधिक आशातीत। अपने आत्मा मन का अनुयायी आत्मानुयायी। अपने मन आत्मा का मत आत्माभिमत। प्रारंभ से लेकर अंत तक आद्योपात। देवता अथवा भूतादि के द्वारा प्राप्त दुख आधिदैविक। जीवों या शरीरधारियों के द्वारा प्राप्त दुख अधिभौतिक। जो इधर उधर से घूमता फिरता आ जाए आगंतुक। जिसकी प्राप्ति किसी दूसरे प्रधान कार्य के करते समय थोड़े प्रयास से ही हो जाए अनुषांगिक। वह नायिका जिसका पति परदेश से लौटा हो आगत पतिका। वह स्त्री जिसका पति आने वाला हो आगामिस्तस्य पतिका। जिसका जिसकी समस्त कामना पूरी हो गई हो आप्त काम। दूसरों के सुख के लिए आत्मसुख का त्यागना आत्मोत्सर्ग। आदर्श मूलक भावना को वरीयता देने वाला मत आदर्शवाद। नवीन बन, बनाने की क्रिया आधुनिकीकरण। परंपरा से सुना हुआ अनुश्रविक या अनुश्रुति। जो किसी वंश के बराबर होता आया है अनुवांशिक। वह कवि जो तत्काल कविता करे आशु कवि। पैर से सिर तक अपाद मस्तक। किसी के गुण दोष की विवेचना करने वाला आलोचक। किसी मत का सर्वप्रथम प्रवर्तन करने वाला आदि प्रवर्तक। धन से संबंध रखने वाला आर्थिक। अतिथि की सेवा करने वाला अतिथेय। अतिथि की सेवा करने वाला अतिथेयी। आत्मा से संबंध रखने वाला आध्यात्मिक। आंतों में होने वाला आंतरिक। भीतर होने वाला आंतरिक। अकस्मात या एकाएक घटित होने वाला आकस्मिक। आकाश से सुनाई पड़ने वाली वाणी या बात आकाशवाणी।
आक्रमण करने वाला आक्रामक, अग्नि से संबंधित या आग का आग्नेय, पूरे जीवन में आजीवन, किसी पर किसी का आतंक छाया हो आतंकित, जो अपनी हत्या कर लेता आत्महंता, जो स्वयं के ऊपर घात करता है आत्मघाती, स्वयं की हत्या करने की प्रवृत्ति आत्महत्या या आत्मघात, आकाश को चूमने वाला आकाशचुंबी या गगनचुंबी। चलिए आगे बढ़ेंगे। जिसे बुलाया गया हो आहूत, अपने आप को किसी के हाथ में सौंपना या समर्पित करना आत्मसमर्पण, किसी देश के वे निवासी जो बहुत पहले से वहाँ रहते आ रहे हैं आदिवासी, अधिकार पूर्वक कहा गया या किया गया अपराधों से सम, सॉरी किया गया आधिकारिक अपराधों से संबंधित आपराधिक, आभार मानने वाला आभारी, मरते दम तक आमरण, प्राणियों के पेट की वह थैली जिसमें भोजन पचता है आमाशय, वह जो दूसरे देशों से वस्तुओं का आयात करता हो आयातक, आयोजन करने वाला आयोजक, जो आलोचना के योग्य हो आलोच्य, किसी अवधि से संबंध रखने वाला आवधिक, वह क्लर्क जो आशुलिपिक या शॉर्ट हैंड जानता है आशुलिपिक। मित्रों, आपसे ये गुजारिश है कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ठीक है, जिससे कि ये जो हमारी मुहिम है वो बहुत लोगों तक पहुंचने पाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिसे विश्वास या दिलासा दिलाया गया हो आश्वस्त, जो आदर करने योग्य हो आदरणीय, अपने जीवन का स्वलिखित वृत्तांत आत्मकथा, आश्रय देने वाला आश्रयदाता, आकाश में गमन करने वाला आकाशगामी, जन्म भर तक आजन्म या जन्म पर्यंत, अपने पैरों पर खड़ा हो आत्मनिर्भर, ऋषि निर्मित अथवा कथित आर्ष, ऐसा व्रत जो मरने पर ही समाप्त हो आमरण व्रत, जिसकी बाहें घुटने तक हों अजानु बाहु, जन्म लेते ही मर जाना आदंडपात, अत्याचार करने वाला आताताई, बालक से वृद्ध तक अबाल वृद्ध, अप, जो अपने चरणों से, जो अपने आचरणों से पवित्र हो आचारपूत, जड़ से चोटी तक अमूल चूल, जन्म लेना और मरना आवागमन, भगवान के सहारे अनिश्चित आय आकाशवृत्ति, आकाश में उड़ने वाला आकाशचारी या नभचर, अपने को धोखा देना आत्मवंचना, अपने को धोखा देने वाला आत्मवंचक, ऊपर चढ़ने वाला आरोही।
ई के आ गए यहाँ पर, ई से देख लेंगे। इंद्र को जीतने वाला इंद्रजीत, जो इंद्रियों से परे हो इंद्रियातीत, इतिहास जानने वाला इतिहासज्ञ, जिसकी आकांक्षा हो इष्ट या वांछित। प्रायः वर्षा ऋतु में आकाश में दिखने दिखाई देने वाले सात रंगों वाले धनुष इंद्रधनुष। अपनी इच्छा के अनुसार सब काम करने वाला इच्छाचारी, किसी चीज या बात की इच्छा रखने वाला इच्छुक। किन्हीं घटनाओं का कालक्रम से लिखा गया वृत्त इतिवृत्त। किसी देश या समाज के सार्वजनिक क्षेत्र की घटनाओं, तथ्यों आदि का क्रमबद्ध विवरण इतिहास। इमारत के लिए या इमारत से संबंधित इमारती। जो इंद्रियों की स्वावस्था धारण करता हो इंद्रियानिग्रहवान। जो इच्छा के अधीन हो इच्छाधीन या ऐच्छिक। इतना ही पर्याप्त है इत्यलम। इच्छानुसार रूप धारण करने वाला इच्छाधारी। जिसकी ईप्सा या इच्छा की गई हो ईप्सित। जो दूसरों की उन्नति देखकर जलता हो ईर्ष्यालु। दूसरों की उन्नति को न देख सकना ईर्ष्या। उत्तर पूर्व के बीच की दिशा ईशान कोण। जो उदरवृत्ति का हो उदरचेता। जो धरती फोड़ कर जन्मता हो उद्भिज। जो छाती के बल बल चलता हो उरग या सर्प। खाने से बचा हुआ जूठा भोजन उच्छिष्ट। जिसका उल्लेख किया गया हो उल्लिखित। जिसका उल्लेख करना आवश्यक हो उल्लेखनीय। जिसके जिसका ऊपर उल्लेख किया जा चुका है उपर्युल्लिखित। पर्वत के पास की भूमि उपत्यका। जिस स्थान पर्वत से निकलता है उदयाचल। जिसका उपकार किया गया हो उपकृत। जिसके दांत न जमे हो उदंत। जो भूमि उपजाऊ हो उर्वरा। ऊपर कहा हुआ उपर्युक्त। सबसे जो सबसे ऊंचा हो उच्चतम। बहुत आगे ऑब्लिक ऊपर बढ़ जाने की आकांक्षा उच्चाकांक्षा। ऊपर आने वाला श्वास उच्छ्वास। नीचे की ओर आना या जाना उतरना। ऊपर की ओर उछाल उछाला या फेंका हुआ उच्छिप्त। जो किसी नियम का पालन न करे उच्छृंखल। ऊपर उपकार करने वाला उपकारी। जिस पर किसी काम का उत्तरदायित्व हो उत्तरदायी। किसी के बाद उसकी संपत्ति या स्थान को ग्रहण करने वाला व्यक्ति उत्तराधिकारी।
वह वस्तु जिसका उत्पादन हो उत्पाद। उपहास के योग्य उपहासास्पद। एक से अधिक भौतिक स्थितियों में रहने वाला प्राणी उभयचर। जिसने ऋण चुका दिया हो उऋण। निरंतर ऊँचे उठने की इच्छा उदीसा। ऊँचे स्वर से उच्चारण किया हुआ उद्धर्वोच्चारित। जो परीक्षा में पास हो गया हो उत्तीर्ण। जिसका हृदय उदार हो उदार हृदय। जिस भूमि में कुछ उत्पन्न न हो ऊसर। जो अपने वीर्य को न गिरने दे ऊर्ध्वरेता। ऊपर की ओर जाने वाला ऊर्ध्वगामी। जिसका जन्म गर्मी में हुआ हो ऊष्मस। सूर्योदय से पहले का समय उषाकाल। जिसकी एक ही आँख हो एकाक्ष। जिसका चित्त स्थिर हो एकाग्रचित्त। किसी वस्तु के क्रय विक्रय का एकछत्र अधिकार या अकेले आदमी का अधिकार एकाधिकार। जिसका संबंध किसी एक देश से हो एकदेशी। किसी एक पक्ष से संबंध रखने वाला एकपक्षी। मास के किसी पक्ष की ग्यारहवीं तिथि एकादशी। जहाँ कोई दूसरा न हो एकांत। जो दिन में एक बार भोजन करता हो एकभुक्त। इतिहास से संबंध रखने वाला ऐतिहासिक। इस लोक से संबंध रखने वाला ऐहलौकिक या ऐहिक। इंद्रियों से संबंधित ऐन्द्रिक। जो अपनी इच्छा पर निर्भर हो ऐच्छिक। इंद्र का सफ़ेद हाथी ऐरावत। तो मित्रों, ये थे कुछ वाक्यांश के लिए एक शब्द। आशा है आपको ये पसंद आएंगे और अगर पसंद आते हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो।